हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल राज इलेक्ट्रिकल पॉइंट में। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम लोग dc motor तथा dc generator की वर्किंग थ्योरेटिकल एंड practical दोनों तरह से समझेंगे। तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, बिल्कुल मस्ती में पढ़ेंगे और पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना आपका टाइम वेस्ट किए। और एक अच्छी बात यह है कि यह video उनके लिए ज़्यादा खास होगी जो डिप्लोमा कर रहे हैं, क्योंकि ये उनके सिलेबस से रिलेटेड है। तो आइए जानते हैं कि dc machine होती क्या है। dc machine हमारी वह युक्ति या वह इलेक्ट्रिकल मशीन है जो हमारे डीसी वोल्टेज पे या डीसी करंट पे कार्य करती है। अब यह dc machine को हम दो भागों में बांटा गया है, पहला dc motor और दूसरा dc generator. Dc motor का क्या काम रहता है? dc motor का काम यह रहता है कि जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हमारे मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दे, या हम इसको हिंदी में कह सकते हैं कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करे, उसे इलेक्ट्रिकल मोटर dc motor कहते हैं। और dc generator वह होता है जो हमारे मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करे, यानी कि हमारे जो यांत्रिक ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करती है, बदलती है, उसे हम dc generator कहते हैं। अब dc motor और डीसी जनरेटरों को दोनों को दो दो भागों में बांटा गया है। dc motor हो गया सेपरेटली एक्साइटेड और सेल्फ एक्साइटेड। इसी तरह dc generator भी सेपरेटली एक्साइटेड होता है और सेल्फ एक्साइटेड होता है। अब जो सेल्फ एक्साइटेड होता है, अभी हम आपको डिटेल में बताएंगे कि सेल्फ एक्साइटेड सेपरेटली एक्साइटेड क्या होता है। तो जो सेपरेटली एक्साइटेड होता है उसकी बात यहाँ पर ख़त्म होती है, लेकिन जो सेल्फ एक्साइटेड होती है उसको फिर से दो भागों में बांटा गया, मतलब दो तरीके से बनाया जाता है। पहला तो उसमें परमानेंट मैग्नेट करके और दूसरा हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेट करके। जो हमारा परमानेंट मैग्नेट होता है वो इसकी एक तरफ से एक तरह से बनाई जाती है, लेकिन जो इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है उसको तीन तरीके से बनाई जाती है, तीन पार्ट में उसको बांटा गया है। पहला शंट, दूसरा सीरीज और तीसरा कंपाउंड। अभी इसको भी हम जानेंगे डिटेल में। तो सब आइए हम जानते हैं पहले मशीन के संरचना, कंस्ट्रक्शन के बारे में, उसके पार्ट्स के बारे में, क्या-क्या कार्य होते हैं इस पार्ट्स के डिटेल में। तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा एसी मोटर और dc motor, क्योंकि हम सिर्फ dc machine या dc motor, dc generator की बात कर रहे हैं, एसी की बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हैं। और आप dc motor, dc generator में कंफ्यूज मत होइएगा। पहले हम dc machine का कंस्ट्रक्शन वर्किंग बता दे रहे हैं, उसके बाद बहुत आसानी से आपको जनरेटर और मोटर समझ में आ जाएगी, dc motor, dc generator. तो अगर हम इसके पार्ट की बात करें तो सबसे पहला हमारा dc machine में योक होता है, जो कि हमारा dc machine का सबसे बाहरी भाग होता है। ये हमारी छोटी मशीन में ढलवा लोहा यानी कास्ट आयरन की होती है तथा बड़ी मशीन, बड़ी मशीनों में, डीसी मशीनों में हमारी उसकी इस इस्पात की चादरों की बनाई जाती है, मतलब स्टील की चादरों की बनाई जाती है। अब उसके बाद दूसरा आता है हमारा ये magnetic pole core. Magnet pole के पोल कोर क्या होती है, ये उच्च सिलिकॉन की पत्तियों से बनाई जाती है, जिससे हमारा जिस पे हमारी कॉइलिंग की जाती है और इलेक्ट्रिक सप्लाई देने पर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्स बनता है।
उसके बाद हम इसके ऊपर हमारा पोल शू लगा होता है। अब पोल शू का कार्य क्या होता है, पोल शू से पहले हम समझ लेते हैं पोल वाइंडिंग क्या होती है। देखिए इस पे हमारे कंडक्टर्स के मतलब चालक तार से कॉइलिंग की जाती है, जिसको परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए या इससे हमारा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्स जनरेट हो इसमें धारा करंट प्रवाहित करने पर। तो अब इसके बाद हम समझते हैं मैग्नेटिक पोल शू का। मैग्नेटिक पोल शू का कार्य यह रहता है, पहली बात तो ये हमारे जो पोल पे वाइंडिंग की जाती है उसको रोकने के लिए, और दूसरी बात ये ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्स जनरेट करें हमारे आर्मेचर के लिए या अपोजिट डायरेक्शन में। तो अब पोल वाइंडिंग ये हो गया। उसके बाद ये जो हमारा देख रहे हैं आप चारों तरफ फ्लक्स है, ये ये फ्लक्स क्या होता है, ये फ्लक्स होते हैं हमारे नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ ये रोटेट करता है, ये आपको बेसिकली पता होगा। उसके बाद हम बात करते हैं इधर से आर्मेचर कोर की। ये तो हमारा आर्मेचर कोर हो गया। अब ये देख सकते हैं आर्मेचर कोर। पहली बात तो इस पे जो ये राड दिख रही है हमारी होती है सॉफ्ट। उसके बाद ये होता है जो इस आपको ये स्टील की पत्तियों को दिखाई रही होगी, ये हमारा है कास्ट आयरन की ये भी बनी रहती हैं, या ऐसे कहते हैं आप सिलिकॉन की चादरों से बनी रहती है ये भी। तो इस पे हमारी वाइंडिंग हुई रहती है, जो कि हम आपको बता रहे हैं। ये हमारे आर्मेचर के आर्मेचर स्लॉट्स होते हैं जिसमें हमारा ये कंडक्टर्स भरे होते हैं। आप देखिए ये आर्मेचर में स्लॉट कटे हैं, इसमें हमारे कंडक्टर्स भरे होते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम कम्यूटेटर की। तो कम्यूटेटर की बात करें तो कम्यूटेटर का कार्य क्या रहता है। कम्यूटेटर वह होता है जो हमारे इलेक्ट मतलब कि हमारे एसी करंट को डीसी में बद चेंज कर दे या हमारे डीसी वोल्टेज करंट को एसी में कन्वर्ट कर दे, ये होता है कम्यूटेटर कार्य। आप इस पर देख सकते हैं, यह है कम्यूटेटर हमारा, इसके ऊपर सबसे ऊपरी भाग पे लगा रहता है कम्यूटेटर। कम्यूटेटर आप समझ गए होंगे क्या होता है। उसके बाद हमारा आता है ब्रश। तो आप इसमें देख सकते हैं जो हमारे इस पे कम्यूटेटर पे लगा रहता है, ऐसे आपको हम दिखा दें, ये ये बिल्कुल फिट हो जाता है। तो मतलब कार्बन ब्रश क्या होता है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं बिल्कुल, जो कि हमारे उस पे कम्यूटेटर पे हमारा चिपका रहता है, जिससे हम जो हमारे प्राप्त एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को जनरेटर में हमको इकट्ठा करके लोड के रूप में देती है। और मोटर की बात करें तो मोटर में हमारे कम्यूटेटर पे जो हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रदान करते हैं वो इस कार्बन ब्रश द्वारा हमारे आर्मेचर में जाती है, और कम्यूटेटर द्वारा, जो कि आर्मेचर के कंडक्टरों को आर्मेचर के कंडक्टरों में मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है। अब और ये लास्ट पार्ट होता है बेस, जो कि इसका आधार बनाया जाता है, जिस पे ये मशीन रखी जाती है, स्टेबल की जाती है। तो आप बिल्कुल समझ गए होंगे कि इसकी वर्किंग क्या होती है, इसके पार्ट्स क्या होते हैं, पार्ट्स की एक एक वर्किंग क्या होती है। उसके बाद अब हम इसको प्रैक्टिकली समझेंगे कि यह काम कैसे करता है। तो सबसे पहले हम आपको थोड़ी सी बेसिक जानकारी दे देते हैं कि जब किसी हम मैग्नेटिक फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स में जब हम किसी मतलब वो चाहे परमानेंट मैग्नेट के मैग्नेटिक फ्लक्स हो या इलेक्ट्रोमैग्नेट के फ्लक्स हो, जब उसमें हम कंडक्टर कार्य यानी कि चालक तार को जब हम रोटेट कराते हैं, घुमाते हैं, तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। और इसके जस्ट अपोजिट जब हम किसी चालक तार के कॉयल में या कंडक्टर वायर के वायर में हम जब इलेक्ट्रिक फ्लो करवाते हैं, मतलब धारा प्रवाहित करवाते हैं, तो उसके चारों तरफ मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है। कुछ इसी सिद्धांत पे हमारी मोटर और जनरेटर कार्य करती हैं। तो आइए हम सबसे पहले आपको हम मोटर बताते हैं, मोटर कैसे कार्य करती है। तो मोटर के टाइप्स हमने आपको बता दिया है कि मोटर को दो भागों में पहले बांटा गया है, सेपरेटली एक्साइटेड और सेल्फ एक्साइटेड। अब सेपरेटली एक्साइटेड सेल्फ एक्साइटेड क्या होती है देखिए आप, हमने आपको बताया कि ये पोल कोर होते हैं, इस पर कॉइलिंग की हुई रहती है कंडक्टर मतलब चालक तार से, कंडक्टर वायर से, इस चारों पे कॉइलिंग की जाती है, जिससे हमारा मैग जब इसमें हम धारा फ्लो कराएं, करंट फ्लो करवाएं, तो ये हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट करें, ठीक है, और जिससे हमारे आर्मेचर पे बल लगे और आर्मेचर हमारा रोटेट करें। तो इस अब आर बात आती है कि इसको सप्लाई कैसे दी जाए। तो पहले तो आप स्क्रीन पे देखिए कि इसकी सप्लाई कैसे होती है। उसके बाद जो आप ये सप्लाई देख रहे हैं इमेज में, इस इसको सेल्फ एक्साइटेड कहते हैं। लेकिन जब पहले तो हम बात करेंगे सेपरेटली एक्साइटेड क्या होती है, तो जो इन इन कॉइलों को करंट दी जाती है वो किसी बाहर बाह्य स्रोत से दी जाती है, मतलब बाह्य सोर्स से दी जाती है, बाह्य सोर्स से दे के इसको एक्साइटेड किया जाता है, तो वो हमारी सेपरेटली एक्साइटेड मोटर होती है। बात और उसके बाद जब बात आती है सेल्फ एक्साइटेड की, तो सेल्फ एक्साइटेड की आपने वाइंडिंग देखा है कैसे होती है। तो उसके बाद जब सेल्फ एक्साइटेड होती है तो उसको हम केवल एक जगह से करंट फ्लो कराते हैं, जो कि हमारे वही करंट हमारे इसमें भी होती है, इसके मैग्नेटिक मतलब फील्ड में भी होती है, फील्ड वाइंडिंग में भी करंट है, और वही करंट हमारे आर्मेचर में भी होती है। तो जब हम इसमें आर्मेचर में और इसमें जब कॉयल में हम आर्मेचर के कॉयल में करंट फ्लो कराते हैं तो उसका मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है, उसके मैग्नेटिक फ्लक्स बनते हैं। उसके बाद ये तो हमारे नॉर्थ और साउथ पोल करके बनाए गए हैं पोल, इसमें जब करंट फ्लो होगी तो इसके हमारे नॉर्थ से पोल की मैं बताया आपको, नॉर्थ से साउथ की तरफ इसके मैग्नेटिक फ्लक्स रोटेट करने लगते हैं। तो जब इस पे जब इसमें हमारी करंट फ्लो होगी कम्यूटेटर के थ्रू आर्मेचर में, तो इसमें एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, जिसके कारण इसमें एक बल आघूर्ण कार्य करता है, बल आघूर्ण <clears throat> लगता है, जो कि हमारे आर्मेचर को रोटेट कराता है। तो जो इसकी रोटेशन की दिशा होती है वो हमारे fleming के left hand rule से निकाली जाती है, मतलब कि मोटर में हमारा fleming का बाएँ हाथ का नियम लगता है और जो जनरेटर होता है जनरेटर में हमारे fleming के दाएँ हाथ का नियम लगता है। अभी हम आपको बताएंगे दाएँ हाथ और बाएँ हाथ का नियम, पहले आप समझिए। तो बात जब सेल्फ एक्साइटेड की हो रही थी तो सेल्फ एक्साइटेड मैंने आपको बताया कि पहले सेल्फ एक्साइटेड को दो भागों में बांटा गया है, मतलब सेल्फ एक्साइटेड इस मैग्नेटिक फ्लक्स बनाने के लिए एक तो परमानेंट मैग्नेट लगाया जाता है और दूसरा इलेक्ट्रोमैग्नेट लगाया जाता है। तो ये है हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स। और परमानेंट की बात करें तो आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं वो इमेज कि उसमें बड़ी मोटरों में कैसे परमानेंट लगाया जाता है। और उसके बाद आप छोटी मोटर देखिए, ये हमारे परमानेंट मैग्नेट की dc motor है। इसकी अभी हम आपको practical करके दिखाएंगे कैसे वर्क करती है ये।
उसके बाद अब जो परमानेंट मैग्नेट तो एक टाइप की होती है, उसके बाद अब इलेक्ट्रोमैग्नेट जो होती है वो तीन टाइप में हमारी बाटी होती है, एक तो शंट मोटर और दूसरी सीरीज और तीसरी कंपाउंड। तो अब शंट सीरीज कंपाउंड क्या होती है, तो जो हम आर्मेचर में करंट देते हैं उसके हमारे जो शंट मतलब समांतर में इसको जोड़ा जाता है, इसके फील्ड वाइंडिंग को जोड़ा जाता है, तो हमारी शंट मोटर होती है। लेकिन फिर उसके बाद आर्मेचर के करंट के सीरीज में जो हम फील्ड वाइंडिंग को जब जोड़ते हैं तो वो हमारी सीरीज मोटर हो जाती है। और जब हम इसके सीरीज और शंट दोनों आर्मेचर के समांतर और सीरीज दोनों में हम जोड़ते हैं इस फील्ड वाइंडिंग को, तो हमारी कंपाउंड मोटर होती है होती है। तो आप सीरीज शंट कंपाउंड मोटर एकदम अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। हमने आपको बताया कि हमारी परमानेंट मैग्नेट होती है, मैग्नेटिक टाइप वो मोटर होती है, जिसका हम लोग practical करेंगे। तो आइए हम लोग आप अपना practical करके देखते हैं कैसे वर्क करती है मोटर। तो कुछ इस तरह देखिए आप हमारे ये हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स हैं, परमानेंट मैग्नेट्स हैं। इसमें देखिए एक नॉर्थ पोल का है और एक साउथ पोल का है। अब इसको हम आपको practical करके दिखा रहे हैं। तो देखिए आप, हम इसको रेडी कर लिए हैं मोटर को। देखिए हम इसके कुछ किए नहीं हैं, मोटर मोटर पे जो हमारे कार्बन ब्रश लगे होते हैं मोटर के कम्यूटेटर पे जो करंट देते हैं, बस उस कम्यूटेटर पे हम कार्बन ब्रश लगा दिए हैं इसके। उसके बाद कम्यूटेटर पे करंट देने के लिए हम दो तार जोड़ दिए हैं। अब इसको हम धारा करंट फ्लो करवाते हैं, देखते हैं रोटेट करती ही नहीं। जैसा कि हमने आपको बताया कि जब किसी मैग्नेटिक फ्लक्स में मैग्नेटिक फ्लक्स में स्थित किसी कॉयल में करंट फ्लो करवाते हैं तो कॉयल में एक चुंबकीय बल आगु चुंबकीय बल उत्पन्न होता है, चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न होता है। उसके बाद उस पर एक बल आघूर्ण कार्य करने लगता है मेन फ्लक्स के कारण। जो मेन हमारा चुंबकीय फ्लक्स होता है उसके कारण आर्मेचर पे बल आघूर्ण कार्य करता है, जिससे हमारा आर्मेचर रोटेट करने लगता है। तो आइए अब हम इसका practical करते हैं। सबसे पहले हम इसको डीसी सप्लाई देने के लिए, चूँकि ये dc motor है तो डीसी सप्लाई देने के लिए आप देखिए, आपको पता होगा मैंने एक चार्जर एडाप्टर जोड़ रखा है जो कि पाँच वोल्ट का होता है। तो इसको मैं, आप किसी बैटरी से भी सप्लाई दे सकते हैं, तो मैं इसको जोड़ लेता हूँ फटाफट से। उसके बाद इसको इसमें जोड़ दे रहा हूँ। अब देखिए हमने इसको डीसी सप्लाई दे दी है। उसके बाद अब practical अपना स्टार्ट करेंगे। तो हमने इस तरफ नॉर्थ और इस तरफ साउथ है इसलिए लिख दिया है कि हम इस तरफ मैग्नेटिक फ्लक्स मैग्नेट लगाएंगे, परमानेंट मैग्नेट, जिससे मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होगा हमारा मेन मैग्नेट। उसके बाद इसमें जब करंट फ्लो कराएंगे तो हमारा चुंबकीय बल उत्पन्न होगा इसमें। उसके बाद इस पर एक बल आघूर्ण कार्य करेगा जिससे हमारा रोटेट करेगा। मैंने आपको बताया <clears throat> कि इसके रोटेशन की दिशा fleming के बाएं हाथ के नियम से निकाली जाती है, तो अभी मैं वो भी आपको समझाऊंगा। तो फटाफट से हम पहले स्विच ऑन करते हैं, उसके बाद हम देखते हैं ये वर्क कर रहा है नहीं। तो देखिए जितना करीब इसके ले जा रहे हैं उतना स्पीड नाच रही है और जितना दूर ले जा रहे हैं उतना स्लो होती जा रही है। देखिए अभी ये मोटर हमारी क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है।
अब हम समझ, हम लोग समझेंगे fleming के लेफ्ट हैंड का रूल। तो fleming का लेफ्ट हैंड क्या कहता है कि हम अपने अंगूठे के पास वाली दो उंगलियों को इस तरह फैलाएं कि तीनों परस्पर हमारी लंब हो। तो इसमें जो हमारा अंगूठा होगा वो हमारे आर्मेचर पर लगने वाले बल को रिप्रेजेंट करेगा, तथा ये हमारी जो बीच वाली उंगली होगी ये हमारे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा रिप्रेजेंट करेगी, जो मेन मैग्नेटिक फ्लक्स होगा। उसके बाद ये वाली जो हमारी बीच वाली उंगली है, उसके बीच वाली उंगली के बाद वाली उंगली है, ये हमारे उस पर जाने वाली करंट को बताएगी कि इसमें किस तरफ करंट जा रही है। तो इसके लिए हम आपको देखिए ये जो कॉयल होती है, जैसे हम इस, इस वाले आर्मेचर के खांचे में हम ज्ञात करना चाहें तो इसमें कॉइलिंग की गई। अब इस कॉइलिंग में एक वायर जो है, जैसे ये वायर है इस कम्यूटेटर से जुड़ा, अब इसमें करंट इस तरफ से जाएगी, फिर इस तरफ से रिटर्न होके दूसरे में चली जाएगी। अगर एक कॉयल है तो ये रिटर्न होके आ जाएगी। तो इसी के, इसी के अकॉर्डिंग हम एक कॉयल में बस लिए हैं, एक तार कंडक्टर लिए हैं, इसके अकॉर्डिंग हम आपको समझाएंगे। तो हमने आपको लेफ्ट हैंड रूल का बता दिया कौन किसको रिप्रेजेंट करता है। तो इसमें देखिए जो करंट फ्लो हो रही है वो प्लस से निगेटिव की तरफ जा रही है। तो अब जब इसमें करंट फ्लो हो रही है तो करंट की, करंट की ये करंट को ये रिप्रेजेंट करता है, ये मैग्नेटिक फ्लक्स को रिप्रेजेंट करती है और ये फोर्स लगने वाले फोर्स को। तो इसमें देखिए कुछ इस प्रकार से हमारा ये बनेगा। तो आप देखिए इस तरफ से हमारी की एक मैग्नेटिक फ्लक्स नॉर्थ से साउथ की ओर जा रही है और ये जो ये वाली हमारी उंगली है, बीच वाली के बाद वाली उंगली है, ये हमारे करंट को रिप्रेजेंट कर रही है। ये हमारी करंट इस तरफ इस कंडक्टर में जा रही है और जो फोर्स लग रहा है वो नीचे की तरफ लग रहा है। इसका मतलब ये जो हमारा फोर्स है ये नीचे की तरफ। आपको हम इसके, इसकी सहायता से बताएंगे। जैसे ये है हमारा, इसमें करंट इस तरफ से फ्लो हो रही है और इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स इस तरफ जा रहा है। तो हमारा, मैंने बताया आपको कि इसमें जो फोर्स लगे वो नीचे की तरफ, मतलब कुछ इस तरह रोटेट करेगा, यानी कि एंटी क्लॉक रोटेट करेगा। अब उसके बाद जब करंट वापस आने लगी, जब करंट की डायरेक्शन चेंज हुई तो इसमें देखिए कैसे हमारा मैग्नेटिक वो काम करेगा, हमारा बल आघूर्ण काम करेगा। तो देखिए ये हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स ऐसे जा रही है, नॉर्थ से साउथ की तरफ जा रही है और जो करंट आ रही है वो इस डायरेक्शन में आने लगी, तो हमारा अंगूठा ऊपर, हमारा अंगूठा ऊपर की तरफ है, यानी कि हमारा अब ये जो है इस पर ऊपर की तरफ कार्य करेगा कुछ इस प्रकार, जैसे इस, इस पे है। अब इस तरफ से धारा इस तरफ आ रही है और मैग्नेटिक फ्लक्स ऐसे जा रहे हैं, तो हमारा ये अंगूठा जो है ये ऊपर की तरफ कार्य करता है, ये ऐसे इस तरफ, इस पे, इस वाले पार्ट पे हमारा ऊपर की तरफ बल लगेगा। तो ये कुल मिला के हमारी एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी ये। तो आइए हम इसका practical करते हैं अब। और देखिए जब हम डीसी करंट को हम जब धारा की दिशा को चेंज कर देते हैं, मतलब इसको हम निगेटिव करके इसको पॉजिटिव कर देते हैं, तो करंट हमारी इस तरफ से जाएगी और इस तरफ से वापस आएगी। मतलब ऐसे ये ऐसे कुछ एरो हम दिखा देते हैं आपको, इस, इस तरफ से जाएगी और इस तरफ से वापस आएगी। इसमें देखिए fleming का रोल, तब इसकी देखिए रोटेशन की दिशा, जो गति की दिशा है वो चेंज हो जाएगी। इस पर देखिए कैसे काम करता है। अब देखिए ये मैग्नेटिक फ्लक्स नॉर्थ से साउथ की ओर जा रही है। अभी मैंने मैग्नेटिक फ्लक्स नहीं बदला, केवल करंट की डायरेक्शन बदला है। तो ये नॉर्थ से साउथ की तरफ हमारी मैग्नेटिक फ्लक्स जा रही है। उसके बाद जो करंट आ रही है वो इस तरफ से कुछ इस तरफ आ रही है, इस कॉयल पर, इस कॉयल पर कुछ इस तरफ से, तो हमारा अंगूठा देखिए आप ऊपर की तरफ हो रहा है, मतलब इस पर हमारा ऊपर की ओर बल कार्य करेगा। उसके बाद इसके जस्ट विपरीत दिशा में जब हमारी करंट इस तरफ जा रही है तो देखिए देख सकते हैं आप, ऐसे कुछ मैग्नेटिक फ्लक्स में हमारी ये जो करंट हमारी इस तरफ जा रही है और मैग्नेटिक फ्लक्स नॉर्थ से साउथ की इस तरफ आ रही है और जो फोर्स लग रहा है वो नीचे की ओर लग रहा है। मतलब कि अब इस तरफ वाले पार्ट पे हमारा फोर्स लग रहा है और इस तरफ वाले फोर्स नीचे की तरफ लग रहा है, तो हमारे कुछ ये इस तरह ऐसे रोटेट करेगी ये हमारी कॉइल। तो मतलब कुल मिला कहने का मतलब ये है कि हमारी अब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमने लगेगी जब हम करंट को अपोजिट डायरेक्शन में कर देंगे। अब इसके विपरीत जब हम करंट को वो कर दिए तो हमारी रोटेशन की गति भी बदल गई, लेकिन अगर हम करंट को सेम रख के इसको हम पोल्स को मैग्नेटिक फ्लक्स को हम इधर उधर कर दें, इसको नॉर्थ को इस तरफ कर दें और साउथ को इस तरफ कर दें, तो भी बात वही होगी। जो इस तरफ से ऐसे मैग्नेटिक फ्लक्स जा रही थी वो हमारे इस तरफ से जाने लगेंगी। तो मतलब कि हम चाहे फ्लक्स को इस तरफ कन्वर्ट कर दें आपस में दोनों को इस तरफ, या हम इसके करंट को चेंज कर दें, बात दोनों की सेम है और हमारे जो मोटर की गति है वो चेंज हो जाएगी दूसरे डायरेक्शन में। तो अब हम इसका practical करके आपको दिखाते हैं। मैंने इसको फिर पाँच वोल्ट की बैट सप्लाई से जोड़ दिया है, जो कि अडाप्टर से जोड़ा है। उसके बाद अब हम इसको चेक करते हैं कि हम कैसे रोटेट कर रही है। पहली कंडीशन में हमने आपको बताया था, आप देख सकते हैं वहाँ कि हम एंटी एंटी क्लॉकवाइज में पहली कंडीशन में हमने बताया एंटी क्लॉकवाइज ये रोटेट करेगी और दूसरी कंडीशन हमारी क्लॉकवाइज। तो देखिए हम इस तरफ नॉर्थ पोल लिए थे, इस तरफ साउथ पोल लिए थे, तो इसी के अकॉर्डिंग हम इसमें मैग्नेट में लगाते हैं, जो कि आप मैग्नेट की नॉर्थ पोल और साउथ पोल बिल्कुल एक धागे से लटका के आप पता कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो हम आइए अब इसका practical करते हैं। देखिए देखिए अभी ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी पहली कंडीशन में। लेकिन अब हम मैग्नेट को सेम रखेंगे, लेकिन जब धारा की करंट की डायरेक्शन चेंज कर देंगे तब देखते हैं हमारी किस डायरेक्शन में रोटेट करती है। देखिए हम इसके करंट की डायरेक्शन चेंज कर देंगे, उसके बाद मैग्नेटिक फ्लक्स का जन, मैग्नेटिक फ्लक्स जो हमारा जनरेट हो रहा है, मेन मैग्नेटिक परमानेंट मैग्नेट, उसको हम सेम रखें हैं। देखिए अब हमारी मोटर ये क्लॉकवाइज रोटेट कर रही है। देखिए अब हम इसके मैग्नेट को चेंज करके देखते हैं कि डायरेक्शन चेंज होती है। देखिए अब हम नॉर्थ को इस तरफ कर दिए हैं और साउथ को इस तरफ कर दिए हैं। देखिए पहले क्लॉकवाइज घूम रही थी, अब एंटी क्लॉकवाइज घूमने लगी। और इसके जस्ट अपोजिट देखेंगे तो अब ये क्लॉकवाइज घूमेगी। तो आई होप आपको मोटर का concept बिल्कुल क्लियरली समझ में आया होगा। तो अब हम आपको जनरेटर का concept बताएंगे। देखिए जैसा हमने आपको dc motor के बारे में बताया, बिल्कुल सेम concept dc generator में भी हमारा काम करेगा। dc generator को भी दो भागों में बांटा गया है, सेपरेटली एक्साइटेड, सेल्फ एक्साइटेड। अब Dc motor के अकॉर्डिंग ही सेल्फ एक्साइटेड को परमानेंट मैग्नेट और इलेक्ट्रोमैग्नेट दो विधियों द्वारा बनाया जाता है। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट भी शंट सीरीज कंपाउंड तीन पार्टों में बांटा गया है, जो कि बिल्कुल Dc motor की तरह dc generator में भी काम करता है और बिल्कुल उसी तरह से कॉन्सेप्ट रहता है। मैंने आपको ये भी बताया कि इसमें पर एक परमानेंट मैग्नेट होता है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है। तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है तीन टाइप से, वो शंट सीरीज कंपाउंड होता है। तो जब हम इसके फील्ड वाइंडिंग को आर्मेचर के शंट में जोड़ते हैं, मतलब समांतर में कनेक्ट करते हैं, तो हमारा शंट जनरेटर हो जाता है। और जब हम इसके फील्ड वाइंडिंग को सीरीज में जोड़ते हैं, आर्मेचर के सीरीज में जोड़ते हैं, तो हमारा सीरीज जनरेटर हो जाता है। और जब सीरीज शंट दोनों में इसके आर्मेचर के समांतर समांतर और सीरीज दोनों में दोनों फील्ड को जोड़ देते हैं तो हमारा कंपाउंड जनरेटर हो जाता है। अब इसका practical हम लोग करके देखेंगे। तो हमने आपको बताया कि जब परमानेंट मैग्नेट या इलेक्ट्रोमैग्नेट में किसी कॉयल को हम रोटेट कराते हैं तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। इसी सिद्धांत पे हमारा जनरेटर कार्य करता है। अब जनरेटर किस डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है तो हमको कैस किस डायरेक्शन में करंट फ्लो होगी, ईएमएफ की हमको डायरेक्शन निकालने के लिए fleming के right hand rule का प्रयोग किया जाता है। तो fleming के राइट हैंड का रूल इस यही कहता है कि जब हम तीनों उंगलियों को परस्पर ऐसे फैलाते हैं कि वो 90 डिग्री पे होती हैं, तो ये हमारा उस पर आर्मेचर पे लगने वाला फोर्स होता है और ये हमारी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है और जो हमारे आर्मेचर में ईएमएफ जनरेट होता है उसकी दिशा को ये हमारा बताता है। तो अब हम इसका जनरेटर के practical के लिए हम एक और नॉर्मली मोटर लिए हैं जो कि पाँच वोल्ट की मोटर है। मैं इसको आपको चला के दिखा दे रहा हूँ। देखिए इसको हम पाँच वोल्ट से वही जोड़ते हैं। देखिए हमारा रोटेट कर रहा है, मतलब ये हमारी मोटर है नॉर्मली। अब इसका यूज हम करेंगे, आपको दिखा रहे हैं। देखिए हम हमने आपको बताया कि dc machine जो होती है उसी के अकॉर्डिंग हमारी dc motor dc generator दोनों कार्य कर सकती है। बात यह आती है कि हम किसी dc motor को हम dc generator की तरह कार्य में ला सकते हैं कि नहीं, तो हाँ बिल्कुल आप ला सकते हैं, बस थोड़ी सी उसकी आकृति में डिफरेंस होता है, उसके अलावा बाकी सब सेम रहता है। मैंने आपको बता दिया वहाँ सेपरेटली एक्साइटेड, सेल्फ एक्साइटेड सब बता दिया। उसके बाद अब हम इसके practical के लिए देखिए हम लिए हैं ये मोटर, जिससे हम इसको हम मैकेनिकल एनर्जी देने के लिए हम कपलिंग कर दिए, इसको कपल से जोड़ दिए हैं। और जब हम इस मोटर में करंट देंगे तो इसमें हमारी मैकेनिकल एनर्जी इसमें आएगी। अब मैकेनिकल एनर्जी के आसपास हम मैग्नेट लगाएंगे, जो कि यही सिद्धांत होता है कि हम हमारे मैग्नेटिक फ्लक्स को जब कोई कॉयल काटती है, कोयल कॉयल को रोटेट कराते है, उसमें इलेक्ट्रिस इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, तो उसी का practical करेंगे। अब हम इसमें सप्लाई देंगे और इस तरफ से हम आउटपुट लेंगे। देखिए जब हम इस परमानेंट मैग्नेट के मैग्नेटिक फ्लक्स में जब हम इसको रोटेट कराएंगे, इस मैकेनिकल एनर्जी दे के इसको रोटेट कराएंगे तो इसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। इस इलेक्ट्रिसिटी को हम मापने के लिए अपना मल्टीमीटर लगाए हैं, तो अब हम इसको चेक करेंगे। देखिए रोटेट करा, अब इसमें हम मैग्नेटिक देखिए करीब पाँच वोल्ट छः वोल्ट इसे मिल रही है हमारी। अब देखिए वो माइनस का चिन्ह लगा है, इसका मतलब हमारा जो डायरेक्शन मैंने आपको बताया fleming के दाएं हाथ से इसका निकाला जाता है। तो हम इसके, हमने मोटर में देखा था कि या तो करंट की धारा उसको हम करंट की डायरेक्शन को चेंज कर दें तो उसकी रोटेटिंग की दिशा चेंज हो जाती है। वैसे इसके दा, इसके दाएं हाथ के नियम से जब हम इसके मैग्नेटिक फ्लक्स को जनरेट वो चेंज चेंज कर देंगे तब देखेंगे इसमें क्या डिफरेंस आता है। देखिए जब हम इसके मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज कर दिए मैग्नेट को, तो देखिए इसमें प्लस का चार प्लस का पाँच वोल्टेज आने लगा। इसका मतलब ये हमारा जनरेटर की तरह कार्य कर रहा है। देखिए दो वोल्ट धीरे धीरे कम होता जा रहा है, जितना पास करेंगे उतना बढ़ता जाएगा और जितना दूर करेंगे उतना कम होता जाएगा। देखिए जैसा कि हमारे बिल्कुल मोटर में हो रहा है। तो मैंने आपको बताया कि मोटर को बिल्कुल जनरेटर की तरह यूज कर सकते हैं, बस थोड़ा सा उसकी आकृति में डिफरेंस करके। देखिए अब हम इस मोटर को जनरेटर की तरह कार्य कराएंगे तथा जो जनरेटर हमारा था ये वाला, अब इसको हम मोटर की तरह कार्य रोटेट करवाएंगे। तो इसमें हमने सप्लाई दिया और इससे हमको आउटपुट लेना है। तो और एक बात का और ध्यान दीजिएगा कि ये जो हमारा जो मोटर या जनरेटर कार्य करता है तो जो हमारा मैग्नेटिक फ्लक्स होते हैं, जो हमारा परमानेंट मैग्नेट होता है, उसके हमारे लंबवत दिशा में करंट फ्लो कराई जाती है। आप देख सकते हैं जो कम्यूटेटर में करंट दी जा रही है इसके लंबवत है ये हमारे परमानेंट मैग्नेट के। तो अब हम इसका practical करते हैं। <clears throat> जब इसमें हम करंट देंगे और परमानेंट मैग्नेट ये फ्लक्स को काटेगी तो ये मोटर की तरह रोटेट करेगी, फिर उसका ये इसको मैकेनिकल एनर्जी मिलेगी और ये जनरेटर की तरह कार्य करेगा। तो अब इसका हम practical करते हैं। देखिए ये एलईडी हमारी ग्लो कर रही है, आप देख सकते हैं। जितना हम करीब ले जाएंगे उतनी स्पीड एलईडी ग्लो करेगी और जितना दूर लेते जाएंगे उतना कम फ्लक्स काटेगी, तो कम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी हमारी। और देखिए जैसा उसमें मोटर में हमारा उसका डायरेक्शन चेंज करने से हमारी करंट नहीं फ्लो हो रही थी और उसकी रोटेटिंग की दिशा चेंज हो रही है, तो वैसे मैं मैग्नेटिक फ्लक्स को इसको चेंज करके तब देखता हूँ एलईडी ग्लो करती है। तो आप देख रहे हैं मोटर तो हमारा रोटेट कर रहा है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में कर रहा है, इसलिए वो एलईडी हमारी ग्लो नहीं कर रही है। मैं फिर से एक बार चेंज करके इसको दिखा दूँ। देखिए हमारी एलईडी ग्लो कर रही है। जितना करीब ले जा रहे हैं उतनी स्पीड ग्लो कर रही है, जितना दूर ले जा रहे हैं उतना कम। तो अब तो आप समझ ही गए होंगे कि Dc motor और dc generator हमारा कैसे वर्क करता है, बिल्कुल प्रैक्टिकली थ्योरेटिकली। अब तो भूलेंगे नहीं। तो मज़ा आया ना दोस्तों। इसी तरह practical नॉलेज के लिए <clears throat> हमारे video को लाइक एंड चैनल को Subscribe करके अपना प्यार ज़रूर दिखाना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना, जिससे आने वाली न्यू video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय देने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में।